आइसी सेकडमी के एजिब के सिनल प्रेटफॉर्म पर आपका सौगत है जैसा कि हम अपने पिछली कड़ी में समिच्छा दिकारी पेपर जो की आट अपरे 2018 को संपन हुआ है उसके कुछ प्रस्नों के बारे में हमने चाचा की थी उसके बारे में इमने डिसकस किया था अब उसमें आई कुछ और प्रस्नों के बारे में हम डिसकस करेंगे उनके उत्तर को जानेंगे कि क्या उनका सही उत्तर है तो आपका पहला कुश्चन है कि निमनिकित हर्मोनों में से कौन सा एक स्ट्रिलिंग हर्मोन है तो आपका Streington hormone होता है Estrogen और Estrogen जो होता है वो आपका Estrogen का ही एक पार्ट होता है इसलिए पहले question का option सही option हो जाएगा C option दूसरा question है निमड़ीडिक पे से कौन सा बहुलक जियो निमनीकृत नहीं किया जा सकता है तो इसे इंग्लेज़े में Non-BioDegrobiable कह सकते हैं की नहीं किया सकतレंग स्टार्च और पर्टीन ये तीरु वैयोडिर्यकीरेबल होते हैं यानि कि जिए निम्टनी करिड्ड होते हैं लेकिन पीबीज़ता है ऊसे नहीं कर सकते हैं इस लिए पारा पारा होता है, या पारा होता है पर कॉपर महीं नहीं होता है, इसलिए आपका धिरीका B musket हो जाएगा, विटामिन A सही सुमेलित नहीं है या आपका सही एंसर हो जाएगा क्योंकि ये पूछा गया है 5 का C अप्सन हो जाएगा निम्निकित में से कौन सा यह कुछ सही सुमेलित नहीं है 6 का D आइंसर सही एंसर है मकड़ियों तरह उतपादित रेसम कहलाता है मकड़ियों तरह उतपादित रेसम को हम गास में रेसम कहते हैं साइवन का C अप्सन हो जाएगा 8 कुस्टन एक सामान 70 किलोगराम भारवाले वैस्क मनुस में दग्त की कुल मातरा होती है लगभग 5000 मेली लीडर एक सुद्ध स्वस्त वैस्क मनुस में मातरा पाई जाती है 9 कुस्टन है कुस्टन नमबर 9 लाइफाई के बारे में है लाइफाई के सम्मंद में मिनकित की से कौन सा कतन सही नहीं है लाइफाइब का जो विस्त्रित रूप होता है वो लाइट फिडिलिटी होता है या प्रकास पतद रूपता होता है ये बिल्कुल सही है उसके बाद आपका आता है लाइफाइब द्वारा 10 GB पर सेकिंड डेटा को एक किलोमीटर की परिज में भेज जा सकता है ये भी बिल्क सही है पर जो आपका वी ऑफसन है कि भारत में लाइफाइब का सफ़र परिच्छर 29-1288 को सूचना प्रसारा मंत्राले ने किया है इसमें आपका ये सफ़र परिच्र तो 29-1288 को हुआ था लेकिन मंत्राले सूचना यों परसारा नहीं था बलकि आपका ये कम्युनिकेशन मंतराले द्वारा किया गया था विद्धूच चुमबके प्रेडर पर आधारित यूग थी है तो विद्धूच चुमबके प्रेडर यानि ये लक्टो मैगनेटिक इंडक्षन पर आधारित होता है विद्धूच मोटर अगला कुसे नहीं प्रकास संस्रेसर प्रकास संस्रेसर के लिए हमें जैसा कि पता है कि पौधे सूर के प्रकास में और मिट्टी से जल लेते हुए और कार्बन डाई अक्साइड लेते हैं उसकी साथ ही अपना बोजन प्रिपेर करते हैं पर उन्हें ऑक्सीजन की ज़रूद नहीं होती है वहां से निकलता है ज नमबर एक जिवार भोजो पिसारों होते हैं जो जिवारों को संक्रमित करते हैं बिल्कुल सही है यह जिवार भोजो अनुवानसिक अभिनिया इंत्रिकी में प्रेउक्थ होते हैं यह भी बिल्कुल सही है इसलेज का सही एंसर हो जाएगा एक तता दो दोनों सही है तापक प्रू हैं शुआ है यह लुक्ext की बांपार कोओ का इप संस्क्राट जाती हैं मैं